डियर स्टूडेंट्स, आज हम डिस्कस करेंगे BA 3rd History का जो पेपर है, हिस्ट्री 307 305 का पेपर आपका हो चुका है। सबसे पहले Question paper का जो पैटर्न है उसको मैं एक बार जो है क्विकली डिस्कस कर लेता हूँ। Question paper में कुल 5 सेक्शन होते हैं, section A, B, C, D, E. Section A is compulsory और इसमें दो पार्ट होते हैं, पार्ट ए और पार्ट बी। पार्ट ए में आपके पास 8 प्रश्न होते हैं और उसमें से केवल आपने 5 प्रश्न जो है वो सॉल्व करने होते हैं और हर एक प्रश्न के 2 नंबर होते हैं, अर्थात ये 10 नंबर के लिए आपके पास पार्ट ए है। पार्ट जो बी होता है इसमें 6 प्रश्न आपके पास होते हैं और 6 में से आपने केवल 4 प्रश्न अटेम्प्ट करने होते हैं और हर एक प्रश्न जो है वो 5 नंबर के लिए होता है, अर्थात ये 20 नंबर के लिए भाग है। सेक्शन बी, सी, डी और ई, ये जो चारों सेक्शन हैं ये यूनिट 1, 2, 3, 4 इनमें से ही होता है। यूनिट 1 में 2 प्रश्न होते हैं और उसमें से केवल आपने एक प्रश्न अटेम्प्ट करना होता है 10 नंबर के लिए। ठीक इसी तरह से जो सी सेक्शन है इसमें भी सेकंड यूनिट में से 2 प्रश्न होते हैं, आपने एक करना है 10 नंबर के लिए। और यूनिट थर्ड में भी आपके पास 2 प्रश्न होंगे, उसमें से भी आपने एक करना है 10 नंबर के लिए। और इसके साथ साथ जो आपके पास लास्ट सेक्शन है सेक्शन ई, इसमें भी आपके पास 2 प्रश्न होंगे यूनिट 4 में से, और इसमें से भी आपने केवल एक प्रश्न 10 नंबर के लिए अटेम्प्ट करना है। अब जहां तक बात, स्टूडेंट्स अक्सर ये कंफ्यूज रहता है कि कितना आंसर लिखा जाए, आंसर की लेंथ कितनी होनी चाहिए। जो आपके पास 2 नंबर का प्रश्न आता है, 2 नंबर के लिए आपके पास जो है या तो डेफिनेशन होगी या फिर सिंगल लाइन का जो आंसर होगा, या ज़्यादा ज़्यादा 2 लाइनें आप उसमें लिख सकते हैं, 3 लाइन लिख सकते हैं, इससे ज़्यादा आपको लिखने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, जो आपके पास 5 नंबर के लिए 4 प्रश्न आते हैं 5 मार्क्स के लिए, इसमें आप ध्यान रखें कि वर्ड लिमिट आपके पास 25 से 50 शब्दों के बीच में होनी चाहिए, अर्थात 50 शब्दों से ज़्यादा आपको लिखने की इसमें आवश्यकता नहीं है। अगर आप 50 वर्ड्स इकोनोमाइज तरीके से लिखते हैं तो आपको ये जो है वो सफिशिएंट रहता है। कुल मिलाकर अगर हम बात करें तो section A, B, C, D, E में सेक्शन ए आपके पास जो है वो सबसे हाईएस्ट जो है वो 30 मार्क्स का आता है और बाकी सभी सेक्शन बी, सी और डी में जो है वो 10-10 नंबर के लिए आपके पास आते हैं। ये कुल मिलाकर के आपके पास 70 मार्क्स का जो है वो पेपर होता है और 30 मार्क्स की आपकी सीसी होती है जो कि ऑलरेडी पहले ही बन चुकी है। अब सिलेबस करते हैं का डिस्क, अब सिलेबस डिस्कस करते हैं modern and contemporary world history 1919 to 1992। ये आपके पास जो टाइटल है मैंने डिस्कस कर दिया। और आपके पास जो इसका कोड है वो D S C one B history A three zero seven. अब इसमें फर्स्ट यूनिट जो है, फर्स्ट यूनिट शांति समझौते से लेकर के उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी तक की बात इसमें की गई है। अर्थात इसमें चार टॉपिक हैं, वर्साय से लकारनो की संधि तक राजनीतिक परिणाम, राष्ट्र संघ लीग ऑफ नेशन जिसको आप कहते हैं, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका और यूएसएसआर, और उन्नीस सौ उनतीस की महाआर्थिक मंदी। ये चार टॉपिक फर्स्ट यूनिट में दिए गए हैं। सेकेंड यूनिट की अगर हम बात करें तो इसका है शांति का अंत, एंड ऑफ पीस। इसमें भी आपके पास चार टॉपिक दिए हुए हैं। द्वितीय विश्व युद्ध में सिर्फ आपके पास उत्पत्ति एक टॉपिक है, द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान जो कूटनीति और तानाशाह राज्यों की पराजय हुई है, और तीसरा जो है राष्ट्रवादी आंदोलन और नई उपनिवेशीकरण, ये जो है आपके पास तीसरा टॉपिक है। चौथा जो टॉपिक आपके पास है वो नवीन विश्व अर्थव्यवस्था का उत्थान और संयुक्त राष्ट्र संघ यूएनओ जिसको आप कहते हैं उसका विकास दिया गया है। फोर्थ थर्ड यूनिट जो है, थर्ड यूनिट आपके पास इसमें भी चार टॉपिक दिए गए हैं। उन्नीस सौ उनचास से आगे विश्व जो है वो किस प्रकार बदला, इसमें चीन की क्रांति उन्नीस सौ उनचास है, शीत युद्ध वैचारिक और राजनीतिक कारण है, शीत युद्ध के प्रभाव यूरोप, कोरिया, वियतनाम और क्यूबा संकट जिसको आप कह सकते हैं, और सैन्य गठबंधन जिसमें कि नाटो, सीटो, सेंटो और वर्सा समझौता कहा जाता है, इसका उल्लेख किया गया है। यूनिट फोर जो है उत्तर उपनिवेशकालीन विश्व की सामाजिक स्थिति और अन्य मुद्दे, जो पोस्ट डीकोलोनाइजेशन जिसको आप कहते हैं, उसके बाद क्या परिणाम विश्व में या क्या परिवर्तन हुए, वैश्वीकरण की अवधारणा है, नारीवादी और पारिस्थितिक आंदोलन का विवरण देना है, मानवाधिकार का प्रश्न है और गुट निरपेक्ष आंदोलन, इसकी उत्पत्ति, कार्यक्रम और उपलब्धियां, इसको जो है इस यूनिट में डिस्कस किया गया है। अब मैं जो आपके पास अनिवार्य प्रश्न है, कंपलसरी है, जो कि सेक्शन ए है और इसमें दो पार्ट हैं, part A and part B. इसके लिए क्या इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जो आपने तैयार करने हैं, इसका मैं संक्षिप्त विवरण आपको यहाँ दे रहा हूँ। सबसे पहले है जेनेवा प्रोटोकॉल है, छोटा त्रिगुट है, लकार्नो पैक्ट है, राष्ट्र संघ के उद्देश्य है, राष्ट्र संघ के अंग है, मिलरा का मंत्रिमंडल है, पेनकरे का मंत्रिमंडल है, जनवादी मोर्चा है, अल्सेस लॉरेन, पेरिस की संधि, लॉयड जॉर्ज, वॉल्डविन मैकडोनाल्ड है, वेस्टमिनिस्टर की संधि उन्नीस सौ इकतीस है, सेवर्स की संधि जो टर्की के साथ हुई थी, अनातोलिया, पीपल्स पार्टी, तुर्क, तुर्की तुर्कों के लिए हैं, कमाल पाशा, लाउसेन की संधि, खुर्दों खुर्दों का विद्रोह है, बाइमर संविधान जर्मनी का, दावोस प्लान 1924 है, यंग योजना 1925 है, खुले द्वार की नीति जो अमेरिका ने अपनाई थी, और निष्पक्षता तथा हस्तक्षेप की नीति जो कि अमेरिका ने ही अपनाई थी, मंचूरिया संकट उन्नीस सौ इकतीस है, व्लादिमीर लेनिन के जो उपलब्धियां हैं, स्टालिन को हुवर योजना है, न्यू डील है, ओटावा समझौता, लॉसेन कन्वेंशन, तुष्टिकरण की नीति, तुष्टिकरण का अर्थ, बर्लिन रोम टोक्यो धुरी, लंदन घोषणा पत्र जून 1941, अटलांटिक चार्टर जो कि यूएनओ से पहले चल रहे थे, इसको आपने डिस्कस करना है। इसके साथ साथ है केसर ब्लंका का घोषणा पत्र, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। मास्को घोषणा 1943, डम्बार्टन ऑक्स सम्मेलन 1944 है, याल्टा सम्मेलन है, पोट्सडैम सम्मेलन अगस्त 1945 है, माल्टा सम्मेलन फरवरी 1945 है, general Montgomery very very important है, पर्ल हार्बर है, विंस्टन चर्चिल, क्यामत का दिन, डूम्स डे, द्वितीय मोर्चा जिसको आप कहते हैं, संयुक्त राष्ट्र संघ के मुख्य अंग है, संयुक्त राष्ट्र संघ के सिद्धांत हैं, यूनेस्को है, आईएलओ है, बीटो का अधिकार, वोल्सराद 1918, बुद्धि उत्तिमो 1908, शरकत इस्लाम 1911, सुकार्नो जो कि संयुक्त इंडोनेशिया की आज़ादी में जिन्होंने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी, इंडोनेशिया दल 1931, लिंगायत जाति समझौता उन्नीस सौ सैंतालीस, हैग गोल मेज सम्मेलन अगस्त उन्नीस सौ उनचास, यंग अनाम 1925, फान बोईचाऊ 1927, हो चिन मिन, प्याम प्यूनो, बाओदाई की सरकार, बहावी पंथ, इवन सऊद और महिवान आंदोलन, शरीफ हुसैन का विद्रोह, अमीर फैसल, अंतुन सादेह, मुस्लिम भ्रातर संघ, मुस्लिम ब्रदरहुड, अरब लीग अक्टूबर 1945, कर्नल अरबी पाशा, जुगलूल पाशा, मिलर मिशन, लंदन की संधि 1936 जो कि डिसआर्मामेंट को लेकर के बहुत महत्वपूर्ण है, सुएज नहर, माओ त्से तुंग, शीत युद्ध का अर्थ, शीत युद्ध के तीन लक्षण, शीत युद्ध की विशिष्ट तकनीकी क्या थी, बार्लिन की नाके बर्लिन की नाकेबंदी उन्नीस सौ अट्ठावन, ट्रूमैन का सिद्धांत, मार्शल योजना, कॉमकैन, इनको आपने अच्छी तरह से तैयार करना है। कुछ और इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं, ब्रिंकमैनशिप वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, फिदेल कास्त्रो, नाटो, सीटो, सेंटो, गुट निरपेक्षता, वैश्वीकरण की अवधारणा, नारीवाद, पारिस्थितिकी, नियतिवाद, संभववाद, नवनियतिवाद और कृतिवाद, ये सारे जो हैं वो डिपेंड इस पे डिपेंड करते हैं आपके फेमिनिस्ट और इकोलॉजिस्ट मूवमेंट से। मानवाधिकार का अर्थ, मानवाधिकार की प्रवृत्ति, नागरिक अधिकार और अमनेस्टी इंटरनेशनल, इनको आपने दो नंबर के लिए और चार नंबर के लिए अच्छी तरह से स्टडी कर लेना है। सेक्शन बी में विशेष करके आपके पास जो चार प्रश्न मैंने सेलेक्ट किए हैं अलग-अलग टॉपिक से, उनको आप अच्छी तरह से कर लें। सबसे पहले है बरसाई की संधि से लकारनो की संधि तक की व्याख्या कीजिए। दूसरा है राष्ट्र संघ की असफलता के कारण इसकी विफलता को रोकना क्या संभव था। तीसरा प्रश्न है दो विश्व युद्धों के बीच यूरोप के आंतरिक विकास की व्याख्या कीजिए। चौथा है महा आर्थिक मंदी के कारण और विश्व पर पड़ने वाले प्रभाव का वर्णन कीजिए। सेक्शन जो सी आपके पास है उसमें भी मैंने चार टॉपिक सेलेक्ट किए हैं। फर्स्ट है क्या दूसरा विश्व युद्ध अनिवार्य था, अर्थात आपने कारण बताने हैं दूसरे विश्व युद्ध के। दूसरा है दूसरे विश्व युद्ध के दौरान हुई कूटनीति का उल्लेख कीजिए, जो, जो, जो डिप्लोमेसी हुई थी। तीसरा है संयुक्त राष्ट्र संघ के उद्देश्य, कार्यों और उपलब्धियों का वर्णन कीजिए। और चौथा है एशिया और अफ्रीका में राष्ट्रवाद की उत्पत्ति के कारण और उपनिवेशवाद के अंत का उल्लेख कीजिए। उसके पास सेक्शन जो डी आपके पास है, डी सेक्शन की अगर हम बात करें तो यहाँ आप डी सेक्शन देख रहे हैं। इसमें आपके पास उन्नीस सौ उनचास के बीच चीन की क्रांति के कारण और परिणामों का उल्लेख कीजिए। साथ में शीत युद्ध से क्या अभिप्राय है, कारणों और प्रमुख घटनाओं का वर्णन कीजिए। शीत युद्ध के विभिन्न देशों पर पड़ने वाले प्रभाव का वर्णन कीजिए और शीत युद्ध के दौरान महाशक्तियों ने अपने अपने सैनिक गठबंधन क्यों बनाए, इसके सकारात्मक और नकारात्मक प्रभाव लिखिए। अब जो लास्ट आपके पास सेक्शन ई है, अगर हम इसकी बात करें तो यहाँ भी चार प्रश्न मैंने सेलेक्ट किए हैं। गुटनिरपेक्ष आंदोलन से क्या अभिप्राय हैं, इसके सिद्धांतों का उल्लेख करते हुए प्रासंगिकता पर प्रकाश डालिए। दूसरा है वैश्वीकरण का क्या अर्थ है, इसके विभिन्न पक्षों का वर्णन कीजिए। तीसरा है नारीवादी आंदोलन से क्या अभिप्राय है, इसकी विभिन्न विचारधाराओं का उल्लेख कीजिए। और चौथा आपके पास जो अंतिम है पारिस्थितिकी का क्या अभिप्राय है, पारिस्थितिकी तंत्र और मानव संबंधों का वर्णन कीजिए। So these are very very important जो टॉपिक हैं, प्रश्न है, वो मैंने आपको बता दिए कि क्या आपने जो है वो इम्पोर्टेंट टॉपिक्स जो है वो सिलेक्ट कर करके उनको कैसे तैयार करना है। अब यहाँ थोड़ा सा जो मैं डिस्कस करना चाहता हूँ वो ये करना चाहता हूँ कि हर एक प्रश्न के अंदर की वर्ड दिया होता है और उस उस की वर्ड को आपने ध्यान में रख करके जो है वो आंसर को अटेम्प्ट करना। जैसे सपोज कर लीजिए मैं यहाँ उन्नीस सौ उनचास की चीन की क्रांति की बात करता हूं, प्रश्न आपके पास दिया है। प्रश्न के अंदर तीन चीजें बड़ी इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले है उन्नीस सौ उनचास की चीन की क्रांति, दूसरा है कारण और तीसरा है परिणाम। अर्थात इसमें जो कीवर्ड है आपके पास ये है कारण और दूसरा है परिणाम। दोनों को आपने डिस्कस करना है। अर्थात अगर 10 नंबर का है तो 5 नंबर के लिए इसमें कारण दिए हैं और 5 नंबर के लिए आपके पास इसमें जो है वो परिणाम दिए गए हैं। इनको आपने अलग-अलग डिस्कस करना है। दूसरा जो शीत युद्ध से क्या अभिप्राय, अर्थात यहाँ शीत युद्ध 5 नंबर के लिए नहीं है, ये 2 नंबर के लिए है। आगे इसमें दो कीवर्ड हैं, शीत युद्ध के कारण और प्रमुख घटनाएँ, दोनों अलग-अलग दिए गए हैं। अर्थात 2 नंबर के लिए अगर पास ये बचा तो 4 नंबर के लिए आपके पास कारण बचेंगे और 4 नंबर के लिए आपके पास घटनाओं का वर्णन करना है। अर्थात इस प्रकार का डिवीजन कई बार प्रश्न के अंदर नहीं दिया होता है, वहां आपने खुद एज्यूम करना है कि कौन सा पार्ट कितना इंपॉर्टेंट है और उसके लिए कितना आंसर देने की आवश्यकता है। तो ये कीवर्ड्स आपने याद रखने हैं। और एक चीज़ मैं आपको और बता दूं कि जो मैंने 2 नंबर के लिए और 4 नंबर के लिए आपको जो टॉपिक दिए हैं, इनके ऊपर मैं अलग से भी लेक्चर्स जो है वो आपको डिलीवर करूंगा। इसके तुरंत बाद उसको भी अपलोड करूंगा। आप तब तक जो है इसको एनालाइज कर लें, बड़े प्रश्न का एनालाइज कर लें और उनको अच्छी तरह से तैयार कर लें। All the best for your coming exams on eighth of July of history. Thank you.